विधानसभा का बजट सत्र चल रहा है। इस दौरान सदन में बीजेपी विधायक Babulal Marandi को नेता प्रतिपक्ष नहीं बनाए जाने का मामला जोरदार तरीके से उठा है। बीजेपी विधायक सीपी सिंह ने सदन के स्पीकर पर सवाल उठाए। वहीं 2698 करोड़ का अनुपूरक बजट सदन से पास हो गया। उधर jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सदन में आज ये स्पष्ट कर दिया कि jharkhand सरकार शराबबंदी लागू नहीं करेगी। सरकार के पास इस तरह का कोई प्रस्ताव नहीं है। आपको बता दें कि झामुमो के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने पिछले दिनों सदन में मुख्यमंत्री से jharkhand में शराबबंदी लागू करने की मांग की थी। वहीं प्रश्नों का उत्तर नहीं मिलने पर भाजपा विधायक भानु प्रताप शाही ने नाराजगी जताई। उन्होंने कहा कि सरकार चला रहे या डमरू बजा रहे, इस पर पेयजल और स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने भानु प्रताप शाही से अपने इस बयान पर तुरंत माफी मांगने की बात कही। वहीं लंबोदर महतो के सवाल का जवाब देते हुए संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि 1932 के खतियान को स्थानीय नीति का आधार बनाने का मामला विचाराधीन है। Jharkhand विधानसभा के दूसरे दिन सदन के अंदर विधायक लंबोदर महतो ने 1932 के खतियान पर नियोजन और स्थानीय नीति बनाने का सवाल उठाया, जिसके बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि सरकार हर पहलू का अध्ययन कर रही है।
खतियान आधारित स्थानीय नीति 1932 के खतियान या अंतिम सर्वे सेटलमेंट के आधार पर स्थानीय नीति घोषित करने की मांग की जा रही है। Jharkhand के अधिकतर जिलों में 1879, 1894, 1910, 1912, 1915, 1920 व 1928 में ही अंतिम बार सर्वे सेटलमेंट का काम पूरा हो चुका है। कुछ जिलों में अंतिम बार सर्वे सेटलमेंट 1935 में।
की जो इनकी मांग है, इसको लेकर तत्कालीन सरकार ने एक स्थानीयता नीति परिभाषित भी किया था। अध्यक्ष महोदय, राज्य के अंदर इस विषय को लेकर क्या स्थिति बना वो हम सब जानते हैं अध्यक्ष महोदय। और इस विषय को उच्च न्यायालय ने भी निरस्त कर दिया था अध्यक्ष महोदय। और अध्यक्ष महोदय, सरकार राज्य के स्थानीय मूलवासी आदिवासियों के प्रति गंभीर है और अध्यक्ष महोदय, जो न्यायालय का आदेश है उसका अध्ययन किया जा रहा है अध्यक्ष महोदय। और।
और इस वक्त सीधे चलेंगे रांची, हमारे संवाददाता संदीप जुड़ गए हैं। संदीप, jharkhand विधानसभा में बजट सत्र चल रहा है और इस दौरान 1932 के खतियान पर नियोजन और स्थानीय नीति बनाने का सवाल लगातार उठ रहा है। भाषा विवाद भी लगातार चलता आ रहा है और मुख्यमंत्री ने जवाब दिया। निश्चित तौर पर आरोप प्रत्यारोप का दौर एक बार फिर से शुरू हो सकता है।
जी, आज jharkhand विधानसभा बजट सत्र का दूसरा दिन है और कह सकते हैं बजट सत्र की शुरुआत से ही आज जो विपक्ष है कहीं ना कहीं अपने बाबूलाल मरांडी को नेता प्रतिपक्ष नियुक्त करने की मांग को लेकर सदन के बाहर प्रोटेस्ट करते रहे। हालांकि सदन के अंदर भी नेता प्रतिपक्ष को नियुक्त करने की मांग को लेकर जो बीजेपी के लोग, जितने भी विपक्ष के जितने भी नेता थे वे लोग विरोध दर्ज किए हैं। वहीं यदि आज स्थानीय नीति और नियोजन नीति की बात करें तो इसको लेकर भी सदन के अंदर और सदन के बाहर भी हंगामा देखने को मिला, जहां पक्ष कह रही है कि इस चीज़ को लेकर अध्ययन किया जा रहा है, उसके अनुसार देखा जाएगा और आगे इस पर निर्णय होगा। वहीं इस पर साफ जो बीजेपी के बाबूलाल मरांडी हैं, उन्होंने साफ तौर पे सरकार यानी हेमंत सोरेन पर निशाना साधते हुए कहा है कि सरकार के बने 2 साल लगभग पूर्ण हो गए हैं और सरकार अब भी अध्ययन कर रही है। या चौंकाने वाली बात है, जब 2 साल गुजर चुके हैं अब तक इस पर कोई भी कार्रवाई नहीं हुई है। ऐसे में जो स्थानीय नीति है या नियोजन नीति है, इसके नहीं बनने से जो यहाँ के स्थानीय लोग हैं उनको कहीं ना कहीं इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। वहीं यदि आज पहले हाफ की बात करें तो राज्यपाल का जो अभिभाषण था उस पर भी पहले हाफ में चर्चा की गई सदन में। वहीं मुख्यमंत्री प्रश्नकाल के दरमियान कई प्रश्न मुख्यमंत्री से पूछे गए हैं जिसका जवाब मुख्यमंत्री ने दिया है। और यदि आज सदन की बात करें तो कांग्रेस की जो विधायिका है दीपिका पांडे, उन्होंने jharkhand में भी शराबबंदी की जो मांग है उसको रखने का काम किया था। हालांकि सरकार की ओर से इस पे जो निर्णय है वह ठोस अभी तक नहीं है और इस शराबबंदी पर कहीं ना कहीं अब जो है ग्रहण लगता दिख रहा है। हालांकि जो अमित यादव हैं, जो निर्दलीय विधायक हैं, हालांकि पहले एक बीजेपी से विधायक हुआ करते थे, उन्होंने एक।
चलिए, इस पूरी जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका संदीप। संदीप हमारे संवाददाता बता रहे थे किस तरीके से विधानसभा का बजट सत्र चल रहा है और वहां पर लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं और बाबूलाल मरांडी को लेकर भी सवाल उठाए गए, नेता प्रतिपक्ष को लेकर, और अन्य मुद्दों पर भी सरकार से सवाल किए जा रहे हैं।